हलो एवरीबर्डी आई होग कि आप सब बहुत अच्छे होंगे सबसे पहले तो आप सभी को दीपावली की धेर सारी सुब काम ना है यह है दिल्ली मुंबर एक्सपेस्पे का इंटरचेंज जो कि बनाया जा रहा है और यह क्रॉस कर रहा है इस जगा पर सोना रोट को जगा है यह सोना सेक्टर 36 इस पूरे दिल्ली मुंबर एक्सपेस्पे का इस इंटरचेंज पे कितना कुछ काम हुआ है उसका अपडेट जल्द ही आने वारा है और अपडेट तो इसका भी आने वारा है इस Sona Road का क्योंकि इस Sona Road को भी बनाया जा रहा है Sona Road पे भी काम चल रहा है और काम चल रहा है 3 lane का express lane बनाने के लिए और 2 lane के service road बनाने के ताकि हम और आप आसानी से गुर्गाओं के राजीब चौक से लेकर Sona sector 36 में इस दिल्ली Mumbai Express पे को connect कर सके और इसी वज़े से 3 lane का access control ये बनाया जा रहा है Sona Road और 2 lane का इस पे service road भी दिया जा रहा है access point दिये जाएंगे इस पूरे Sona Road पे ताकि हम और आप access point के जड़िये ही इस पे connect हो सके हैं कुछ वक्त पहले ही ये बनकर त्यार हुआ है और आपको दोनों तरफ से traffic आता हुआ इस पे इस लिए दिखेगा क्यूंकि अभी एक ही तरफ को open किया गया है और officially इसे open नहीं किया गया ये पूरा Sona Road 2022 तक ready हो जाएगा लेकिन जिन जिन जगों पे elevated part बन चुका है या highway का part बन चुका है उसे open कर दिया गया है traffic moment के लिए जी हाँ बड़ा ही खूबसूरत बनाया है इस Sona Road को 1500 करोड की लागत से ये Sona Road बनाया है और द्रिस बड़ा ही अद्भुत है Sona Road का क्यूंकि इस Sona Road पे अब आपको express lane पे drive करने का मौका भी प्राप्त होता है जी हाँ और कंपनी जो इसके उपर काम कर रही है वो कंपनी है HG Infra Engineering Private Limited और उसी कंपनी द्वारा इस Sona Road के express lane पे काम किया गया है Sona Road जो की पहले हुआ करता था दो lane का और आज ये है 5 lane का East Side 3 lane का ये express lane 2 lane का service road और ये black top का काम अभी कुछ वक्त पहले ही किया गया है ट्राफिक आपको इस पेड 2 वे दिखने को मिलेगा क्योंकि दूसरे तरफ का जो express lane है अभी उसे open नहीं किया गया है NHI के द्वारा ही इसे बनाया गया है दो पार्ट में से दिवाइट किया गया है Phase 1 और Phase 2 ये है Phase 2 जिस पे कंपनी काम कर रही है H&J Infra और टोटल ये 21 किलोमेटर लंबा परजेक्ट है Sona sector 36 से लेकर आपको ये जो toll booth जो की भोन से में मिलेगा वहां तक express lane पे ड्राइफ करने का मौका प्राप्थ होगा जी हाँ और सोचे जब ये पूरा Sona Road बंद कर तयार हो जाएगा कितना सारा हमारा आपका टाइम सेफ करने वाला है Speed limit इस पे होगा 100 किलोमेटर प्रतिगंटे का इस express lane पे और जो service road है वो इस पे होने वाला है 60 किलोमेटर प्रतिगंटे का पूरा अपडेट मैं किसी और दिन किसी और वीडियो में दिखाऊँगा लेकिन आज सोचा कि क्यों न दीप आवली है तो इसलिए जादा बरा अपडेट नहीं कि देते हुए आपको एक छोटा सा अपडेट दे दू और आपको एक खुझकबरी भी दे दू कि इस सोना इलिवेटेड रोट के फेस्टू पे बहुत सारा काम हो चुका है और आपको ये दिखा भी दू कि कितना बहतरीन लगता है अब ये सोना रोट ये है टोल प्लाजा जो कि है 21 लेन का जी हाँ 21 लेन के लिए गुर्गाओं से लोगों को इसी रोट का सहारा लेते हुए जो सोना सेक्टर 36 में इंटरचेंज है वहाँ पे कनेक्ट होने का मौका मिलेगा और इसी वज़ा से ये बहुत ही खास रोट बन जाता है चलिए ज्यादा बड़ा अपडेट नहीं देते हुए मैं इस वीडियो को यहीं पे समाथ करता हूँ और आप सबी को एक बार फिर से दीपावली के धेर सारी सुब कामना है मिलते हैं आप से अगले वीडियो में अपना ख्याल लखेगा जैहिंद तो मैं बार रखेगा मैं वीडियों नहीं यहीं दाख़ा नहीं पत्सुब के लिए मैं अखावली रराहने लोगवली के तुआ के लिए बनाह अवावला हुआ झाला इवीडियों देसे लाजा है अवीडियों लोगषों प्रूंज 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 अपर नहां टॉबाग्त झाल झाल झाल